हेलो दोस्तों, मेरे YouTube चैनल में आप लोगों का स्वागत है। मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा कि जो टीवी में ब्राइटनेस होता है वो कम दिखा रहा है ब्राइटनेस, जिससे पिक्चर धुंधला दिख रहा है। इसी के बारे में आप लोगों को हम बताएंगे कि ये धुंधला क्यों होता है, दिखाई देता है और क्या प्रॉब्लम की वजह से। तो आप लोग देख सकते हैं, हम चेक कर रहे हैं, इसका जो पाँच वोल्ट एसी सप्लाई होता है एचटी से निकलकर पिक्चर के बेस पर जाता है, अरे टीवी के बेस पर जाता है, और उस बेस से जो हमारा फिलामेंट होता है वो पाँच वोल्ट सप्लाई से ग्लो करता है, जलता है। तो उस पर सप्लाई कम मिल रही है। यह वीडियो पाँच वोल्ट सप्लाई को ही लेकर है कि पाँच वोल्ट सप्लाई को हम कैसे सही करें और हमारा टीवी बिल्कुल ओके हो जाए। तो आप लोगों को दिखाने की कोशिश कर, आप लोग ये देख सकते हैं, इसको हमने एक हज़ार के रेंज पे सेलेक्ट कर दिया मीटर को, तो ये सप्लाई 180 वोल्ट वाली जो है वो सही है।
सप्लाई हमने चेक किया तो सब सप्लाई ओके थी। तो पाँच वोल्ट की सप्लाई अगर पिक्चर जो है कि कम दिखाई दे टीवी में तो पाँच वोल्ट की सप्लाई हमें चेक करना है। और ये जो ट्रा एच टी का जो है कि ट्रांसफार्मर कोर है, ये आप लोग देख सकते हैं, इस पे एक, एक, दो, तीन, चार, चार वायर जो है कि हमने लपेट दिया है और लपेटने के बाद इसको गट्ठी मार दिया है, बांध दिया है, इसे बांध दिया है। बांधने के बाद इसमें से दो, दो तार निकले हैं। तो एक वायर को हमने, हम ले जाकर डायरेक्ट जो है कि ये कनेक्ट कर दिए हैं हीटर के मेन बोर्ड पर, जहां पाँच वोल्ट की सप्लाई जाती है, एक वायर। और एक वायर जो है हम ग्राउंड कर दिए हैं यहाँ से, ये ग्राउंड का वायर है, यहाँ पे ग्राउंड लिखा हुआ है जी एन डी, ये देखिए आप लोग, ये ग्राउंड लिखा हुआ है, जूम करके दिखाने की कोशिश करते हैं आप लोगों को, ग्राउंड लिखा है और ये हीटर के लिए है, तो ये हमने ग्राउंड कर दिया और ये पाँच वोल्ट सप्लाई हमारी चली गई। पिक्चर हमारी बिल्कुल एकदम परफेक्ट क्लियर आने लगी है इस टीवी की। आप लोगों को दिखा देते हैं चालू करके, ऑन करके। तो हमें बस यही करना है, एक वायर को एच टी से जो लेना है, दो तारों को लपेटना है, एक को ग्राउंड कर देना है और एक को जो है हमें यहाँ पे पाँच वोल्ट के लिए लगा देना है और बाकी हमारी टीवी ओके हो जाएगी।
ये टीवी हमारा ओके हो गया है, आप लोग देख सकते हैं पिक्चर बिल्कुल एकदम परफेक्ट हो गया है। तो इस प्रकार से आप लोग भी रिपेयर करके अपने टीवी को सही कर सकते हैं। और इस टीवी में और भी कुछ कमियां थी, वो आप लोग वीडियो में लास्ट तक बने रहें, आप लोगों को बताते हैं क्या-क्या कमी थी।
तो यहाँ पे एक देखिए वर्टिकल आईसी लगा था, ये वर्टिकल आईसी भी ख़राब हो गया था, जिससे वर्टिकल पिक्चर जो है कि बिल्कुल एकदम लाइनिंग के तरीके से दिखा रहा था। तो इस आईसी को हमने चेंज कर दिया। और ये देखिए पाँच वोल्ट की सप्लाई जैसे ही हमारी सही हुई तो हीटर जो है कि कितना अच्छा जो है कि ग्लो कर रहा है, जल रहा है फिलामेंट पर। तो फिर इसके बाद जो है कि ये आप लोग देख सकते हैं एक ऑडियो आईसी थी, इसमें ऑडियो की भी प्रॉब्लम थी, जैसे साउंड नहीं आ रहा था। तो आप लोग देखिए ये जो है कि टी डी ए बहत्तर नौ सौ पचहत्तर, बहत्तर पचहत्तर आई सी लगी थी, बहत्तर नौ सौ पचहत्तर आई सी लगी थी, उसको भी हमने बदल दिया। और बदलने के बाद ये टीवी पूरा ये सेट ओके हो गया। आप लोगों को इस वीडियो में बस इतना ही जानकारी हमें देना था। और, और भी कोई फॉल्ट अगर हमें मिलेगा तो हम आगे जो है आगामी वीडियो में आप लोगों को देते रहेंगे। अगर हमारे द्वारा बनाई गई वीडियो से आप लोग संतुष्ट हैं और वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सपोर्ट करें, जिससे कि हम आगामी वीडियो और आज इससे अच्छा कंटेंट आप लोगों को बना के देते रहें। Thank you.